हलो दोस्तों, आज इस लेख में मैं आपको बताऊंगी कि आप इनफेक्शन से बचाव कैसे कर सकते हैं और साफ सपाई और वैक्सी नेशब के महत्तव को समझेंगे तो आईए लेख की शुरुआत करते हैं पर इसके पहले किरपय वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें इनफेक्शन हमारे शरीर के अंदर होने वाली छोटी छोटी तत्मों के तरह होते हैं बैक्टीरिया या वाइरस जैसे चोटे माइक्रो औरगैनिजम उन्हें निशाना बनाते हैं ये माइक्रो औरगैनिजम हमारे शरीर में परवेश करने पर हमें बिमार कर सकते हैं और बुखार खासी और नाक बहनी जैसे लक्षण पैदा कर सकते हैं दूसरी ओर, Immune System हमारे शरीर के लिए एक सूपर हीरो के रूप में कारिय करता है यहाँ एक रख्षप के रूप में कारिय करता है बैक्टिरिया को दूर रखता है और हमें आराम दायक बनाए रखता है हमारा immune system कभी-कभी तेजी से जीतता है और हम तुरंत बहतर अनुभव करते हैं कभी-कभी इसमें कुछ समय लगता है और हमें विज्ञानिक सहयता या दवा की आवशक्ता होती है हम अपनी हथेलियों को बार-बार धोने, खासने या छीकने के दोरान अपनी चहरे को ढखने और इन सरल कदमों को अपना कर इन वाइरस के परसार को रोक सकते हैं क्योंकि हम अपनी fitness बनाये रखने और infection के परसार को रोकने में सक्षम है तो आईए दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं हाथ की स्वच्ता और vaccination क्या है हाथ की स्वच्ता अपनी बाहों को साफ रखने से किटानूओं और माइक्रो और्गैनिजम्स के परसार को रोकने में मदद मिलती है जो हमें नुकसान पहुँचा सकते हैं यह अपने अलावा किसी की भी सेहत का ध्यान रखने का आसान तरीका है अपने हाथों को साबुन और पानी से धोना या अलकॉहल युक्त हैंड सैनिटाइजर का उप्योंग करने से हमारे हाथों को माइक्रो और्गैनिजम्स से छुटकारा पाने में मदद मिलती है जिससे खुद को या किसी और को असवस्थ होने की संभावना कम हो जाती है वैक्सिनेशन वैक्सिनेशन कुछ संकार्मक बिमारियों से बचाव की एक तकनीक है इम्यून सिस्टम को एंटी बॉडी की आपूर्थी करने के लिए टीके के अंदर एक नस्ट या इन एक्टिव पैथोजन का एक हिस्सा होना चाहिए वैक्सिनेशन प्रापत करता टीके के पास जाते इंफेक्शन को बढ़ने से रोकते हैं या उनकी गंभीरता को कम करते हैं परणाम सवरूप बड़े सिर्दर्द और परकौप की संभावना कम हो जाती है दुनिया भर में लाखों लोगों की मौत का कारण बनने वाली कई घातक बिमारियों से छुटकारा पाने और नियंतरित करने के लिए वैक्सिनेशन महतपुर्ण है तो दोस्तों वैक्सिनेशन की परिभाशा अब आप जान चुके हैं तो आएए आप जान लेते हैं इनफेक्शन के कारण क्या कारण है जिन से इनफेक्शन होता है जिन में से नंबर एक है वाईरस नंबर दो फंगस यानी के फफून नंबर तीन पेरासाइट नंबर चार प्रोतोा नंबर पांछ व्यक्ति से व्यक्ति सांचार नंबर छे कमजोर इम्यून सिस्टम दोस्तों, vaccination के लाब के बारे में जान लेते हैं आप टीके लगवा कर फ्लू और अन्याँ विमारियों से बच सकते हैं वैक्सीन हमें नया जीवन परदान करते हैं क्योंकि वे मनूश्य को विमार होने और बत्तर होने से रोपते हैं 3. जब कई लोग vaccination प्रापत करते हैं तो इससे उन लोगों की सुरक्षा करना आसान हो जाता है 4. vaccination से बिमार होने वाले और medical treatment के लिए जाने वालों की आवशक्ता की संभावना कम हो जाती है 5. बिमारी के इलाज की तुलना में बिमारी की रोग थाम के लिए ठीके कम खर्चीला विकल्प है 6. जब आप विभिन स्थानों पर जाते हैं तो ठीके आपको बिमारियों से बचाते है 7. कुछ टीके वर्षों तक या शायद जीवन भर तक आपकी रक्षा करते है 8. वेक्सिनेशन बिमारियों को रोग कर शेत्र को स्वस्थ बनाने में मदद करता है 9. वैश्विक फिटनेस हमारी को एक देश से दूसरे देश में फैलने से रोगने में मदद करती है तो आये दोस्तों अब जान लेते हैं इन्फेक्षन के लक्षन और कुछ संकेतों के बारे में लक्षन इन्फेक्षन के परकार और शरीर के परभावित हिस्से के आधार पर अलग-अलग हो सकते हैं हालां कि कुछ बड़े लक्षन हैं जो बिमारी की उपस्थती का संकेत दे सकते हैं निमन लिखित कुछ सामान्य इंफेक्शन, सावधानी, संकेत और लक्षन है जिनमें से नमबर एक है बुखार सामाले से अधिक शरीर का तापमान अक्सर इनफेक्शन का संकीत होता है यह बिमारी से बचने का प्रकर्तिक तरीका है नमबर दो ठकान यदि आप अचानक अतिसंबेदन शील या ठका हुआ महसूस करते हैं तो आपका शरीर किसी इनफेक्शन से लड़ रहा है स्थानिय कृत दर्थ या बेचैनी भी इनफेक्शन के परणाम सवरूप हो सकती है उधारन के लिए गले में खराश और कान में इनफेक्शन के कारण कान में दर्थ हो सकता है नमबर चार लालीमा और सूजन जब कोई व्यक्ति बिमार पड़ता है तो जलन एक सामान में प्रिक्रिया है सूजन वाले स्थान के आसपास लालीमा और सूजन हो सकती है नमबर पाच खासी या गले में खराश ब्रेधिंग इनफेक्शन के कारण नियमित रूप से खासी गले में खराश या सांस लेने में समस्या हो सकती है नमबर 6, मुहासे, त्वचा इन्फेक्शन, बैक्टेरियल इन्फेक्शन या चिकन पॉक्स जैसे इन्फेक्शन का एक पहलू परभाव हो सकता है नमबर 7, विभिन इन्फेक्शन जैसे सामान्य सर्दी या मैनिंजाइटेस जटिलताओं का कारण बन सकते हैं तो आएए दोस्तों, अब जान लेते हैं कि इन्फेक्शन का उपचार और रोग थाम कैसे की जा सकती है इन्फेक्शन का उपचार करने के लिए आएए जान लेते हैं कुछ तरीके जिन में से नमबर एक है, फंगई को मानने वाली दवाओं का उपचार फंगल इन्फेक्शन से निपटने के लिए किया जाता है ये गोलियां संदूशन पैदा करने वाले माइक्रो और्गैनिजम को धीमा करने या नस्ट करने में मार्ग दर्शन करती है नमबर दो, दर्द का इलाज, आप माइग्रेन जटिलताओं और शरीर में दर्द जैसी बिमारियों के इलाज के लिए पैरासेटमोल या आईब्रूफन के साथ दर्द निवारक दवाएं ले सकते हैं नमबर तीन, अस्पताल में ट्रीटमेंट कुछ गंभीन इन्फेक्शन्स या सिर्दर्द के वक्त, उक्चार और करीबी निगरानी के लिए अस्पताल में भरती होना महत्पूल हो सकता है तो आईए दोस्तों अब इन्फेक्शन की रोक थाम के बारे में जान लेते हैं जिनमें से नमबर एक है वैक्सिनेशन सामय पर वैक्सिनेशन करने से कई संक्रात्मक बिमारियों से बचाव में मदद मिलती है उनकी घटना को रोका जा सकता है या यदी वे होते हैं तो उनकी गंभीरता कम हो जाती है नमबर 2 खाद्य सुरक्षा यदी आप अच्छी तरहां से देख भाल करते हैं राद का खाना बनाते हैं और भोजन का भंडारन करते हैं तो आप बिमार होने से बच सकते हैं नमबर तीन, निकट संपर्त से बचें, इन्फेक्शन के खत्रे को कम करने के लिए रोगियों से दूर रहें नमबर चार, एक स्वस्थ बजन घटानी की योजना और भरपूर स्नेक्स, एक स्वस्थ इम्म्यून सिस्टम के लिए महतुपूर्ण है नमबर पाँच, आप अपने संपत्ती, कार्याल्य और आन तोर पर छुई जाने वाली स्थेह को साफ और पिटानू रहित रख कर विभिन परकार के इन्फेक्शन को कम कर सकते हैं नमबर छै, एंटी बायोटिक दवाओं से परहेज जब आवश्यक हो और डॉक्टर की सिलहा के अनुसार एंटी बायोटिक दवाओं का उप्योग करना आपको एंटी बायोटिक दवाओं की परभाव शीलता को खोने से बचाने में मदद करता है तो आईए दोस्तों अब निशकर्ष पर आजाते हैं अपनी फिटनेस और सेहत को उच्टम स्तर पर बनाए रखने के लिए इंफेक्शन की रोख था मेहत्पूर्ण है कुछ आसान दिशा निर्देशों का पालन करके हम बिमारियों को फैलने से रोख सकते हैं एक संतूलित वजन घटानी का कारेकरम एक स्वस्थ जीवन शैली बार-बार हाथ धोना और हाल ही में वेक्सिनेशन कुछ ऐसे कारक हैं जो इम्मिन्यूटी को पढ़ावा देने और इंफेक्शन के खत्रे को कम करने में मदद कर सकते हैं पर्यावर्ण को साफ सुत्रा रखने और आसवस्थ मनुश्यों के निकट संपर्क से बचने से रोग की रोग थाम में आतिरिक्त लाब होता है इसके अलावा अगर आप किसी इन्फेक्शन की चपेट में आ गए हैं और उसके परभावी इलाज की तलाश में हैं तो डॉक्टर से आप सलाहा प्रापत कर सकते हैं दोस्तों इम्यून सिस्टम और वेक्सिनेशन पर जानकारी अच्छी लगी हो तो कमेंट करकर जरूर बताएं और ऐसी अधिक जानकारियों के लिए वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद कर जादे कर दो कि अधा है वीडियों कर दो वीडियों कर दो तो बताएं